विदेश में रहने वाले लोग लाखों कमाते हैं, ये सबके दिमाग में चलता है। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप जैसे सुनते हैं कि आपके मोहल्ले में कोई विदेश में जॉब करता है, किसी का भाई, किसी का बेटा विदेश में जॉब करता है, तो आपके कहीं ना कहीं आपके दिमाग में रहता है कि वो तो लाखों कमा रहा है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूँ क्या क्या सच में विदेश में रहने वाले लोग लाखों कमाते हैं। Hello, welcome back to my new blog में आपका दोस्त, आपका भाई रवि। दोस्तों, आज के ब्लॉग में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो गल्फ में जॉब करते हैं, जैसे सऊदी, बहरीन, कुवैत, दुबई, इन कंट्री में जॉब करने वाले क्या लाखों कमाते हैं। जैसे कि दोस्तों आप लोगों को पता है, जैसे कि हम सोचते हैं कि कोई बंदा विदेश में जॉब कर रहा है तो कहीं ना कहीं एक दिमाग में क्वेश्चन आता है कि वो बंदा तो महीने के लाख रुपया सैलरी लेता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इसी टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। वीडियो में फर्स्ट से लेकर अंत तक जरूर बने रहें। चैनल में पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही साथ बेल आइकन दबा के ऑल का बटन जरूर दबा दें। उससे मेरी जो भी नेक्स्ट वीडियो आएगी कुवैत से, उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। दोस्तों मैं इस चैनल में जॉब से रिलेटेड, कुवैत से रिलेटेड वीडियो बनाते रहता हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। आपका कोई भी क्वेश्चन आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं। अगर मेरे से आप डायरेक्ट बात करना चाहते हैं तो Instagram हैंडल मेरे स्क्रीन में दिख रहा है, आप वहाँ मेरे को फॉलो करके डीएम करके मेरे से डायरेक्ट बात कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों कहीं ना कहीं जब भी आपने किसी को सुना होगा कि ये विदेश में जॉब करता है तो आपके दिमाग में ऐसा एक क्वेश्चन आ जाता है ऑटोमेटिक, ये तो कम से कम लाख रुपया सैलरी लेता है। तो दोस्तों ऐसा नहीं है, जो विदेश में लोग रहते हैं वो लाखों रुपया नहीं कमाते हैं। अगर यूरोपियन कंट्री की बात करें तो हर कोई वहाँ पे लाखों रुपया कमाता है, वो चाहे किसी भी काम पे जाए महीने के लाखों रुपया कमाता है। और बात करें दोस्तों गल्फ़ की, जैसे दुबई, बहरीन, कुवैत, सऊदी और ओमान, मस्कट, तो इन कंट्री में दोस्तों बहुत कम लोग हैं जो लाखों रुपया कमाते हैं और बहुत सारे लोग हैं जो सिर्फ बीस हज़ार, तीस हज़ार या फिर पच्चीस हज़ार रुपये में महीने के हिसाब से यहाँ पे काम करते हैं। और बहुत सारे तो लोग इनसे भी नीचे बीस हज़ार, अठारह हज़ार रुपये में भी पर महीना कमाते हैं विदेशों में रहने के बाद। अगर बात करें दोस्तों, अगर कोई लेबर जॉब में यहाँ पे आया है, लेबर जैसे कंस्ट्रक्शन वर्क में, तो उनको सौ दिनार सैलरी, रहना खाना और ट्रांसपोर्ट मिल जाता है। सौ दिनार का मतलब अगर इंडिया की बात करें आज के रेट के साथ तो पच्चीस से छब्बीस हज़ार हो जाते हैं कुवैत के हिसाब से। अगर यही बात मैं दुबई के लिए करूँ तो वो सत्रह अठारह हज़ार, बीस इक्कीस हज़ार हो जाते हैं। सऊदी की बात करूँ तो वो बीस से बाईस हज़ार रुपये पर मंथ एक लेबर को देते हैं। ओमान मस्कट में भी यही सारा लगभग मान के चलो कि पच्चीस से छब्बीस हज़ार पर मंथ एक लेबर को यहाँ पे सैलरी मिलती है। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि जो भी भाई आपका जानने वाला कोई विदेश में जॉब कर रहा है लाखों कमा रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कितनी मेहनत मजदूरी करने के बाद पच्चीस से तीस हज़ार पर मंथ कमा पाते हैं लोग। पच्चीस से तीस हज़ार भी दोस्तों बारह बारह घंटे यहाँ का जो टेम्परेचर है, अगर मैं यहाँ की टेम्परेचर की बात करूँ तो पचास से प्लस चले जाता है। इतनी धूप में वो लोग कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, उसके बाद बीस से पच्चीस हज़ार वो पर मंथ कमा पाते हैं। तो ये वीडियो बनाने का दोस्तों ये था कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि उनको लगता है ये भाई विदेश में है और थोड़ा बहुत उधार मांग ले लेते हैं, उधार मांगने के बाद वापस नहीं देते, वो सोचते रहे ये तो यार इतना तो क्या है, ये तो लाखों कमा रहा है। तो ये वीडियो बनाने का यही सिर्फ मकसद था कि ऐसा नहीं है कि हर बंदा यहाँ पर लाखों कमा रहा है, मेहनत मजदूरी करके बीस से पच्चीस हज़ार कमा रहे हैं, अपना घर चला लेते हैं। तो ये ना सोचे कि ये बंदा तो लाखों कमा रहा है, इसने पाँच हज़ार रुपये हमने इससे कर्जा ले लिया तो इसको क्या फ़र्क पड़ेगा, ऐसा नहीं है।
मतलब जो इंडिया में कमा रहा है उससे ज़्यादा वैल्यू यहाँ पर पैसे की हम लोगों को पता होती है, हम कितने मेहनत से यहाँ पे पैसा कमाते हैं, इसीलिए दो पैसा यहाँ पर बच जाता है दोस्तों। तो कभी भी अपने दिमाग में ऐसा ना रखें कि जो भी विदेश में कोई जॉब करता है वो महीने के लाखों कमाता है, उसके लिए चार पाँच दस हज़ार रुपये कुछ नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी ना सोचें। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, कैसी लगी मेरे को जरूर बताना। For more video follow share subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.